क्या आप जानते हैं कि जू यानी कि lice क्या होते हैं, क्यों होते हैं और कब होते हैं? बचपन में अक्सर लंबे बाल वाली लड़कियों या लड़कों को भी जू हो जाते थे। कई लोगों को बचपन में माँ से डांट पड़ती होगी और ये सुना होगा कि जू लेकर घर में क्यों आ गए। खौफ ये रहता था कि घर में सभी लोगों को लगता था कि अब उन्हें भी जू हो जाएगा। लंबे बाल वालों को तो एक जू दिख जाने पर सीधा जू मारने की तेल लगाकर बाथरूम में बिठा दिया जाता था। कितनों के तो लंबे बाल छोटे करवा दिए गए, ये बोलकर कि छोटे करवाने से जू कम हो जाएंगे। गलती से शादी वगैरह में गांव चले गए तो ये हिदायत मिलती थी कि हर किसी से सिर सटाकर मत सोना वरना जू हो जाएंगे, क्योंकि जू किसी को भी हो सकता है। नमस्कार, मेरा नाम है शांभवी शर्मा। आप जनता जंक्शन का स्पेशल सेगमेंट क्या आप जानते हैं देख रहे हैं। तो क्यों है इतना खौफ जू का, आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले ये जानिए कि जू होता क्या है। दरअसल जू एक तरीके का परजीवी है जिसे हम अंग्रेजी में पैरासाइट कहते हैं। इंसान के शरीर में जो पैरासाइट पैदा होते हैं उनमें सबसे ज्यादा तादाद में पैदा होने वाला पैरासाइट जू होता है, जो आमतौर पर हमारे सिर के बालों में पाया जाता है। अब क्योंकि जू एक परजीवी है तो इनका दूसरों के शरीर पर पैदा होना लाजमी है, क्योंकि ये खाने से लेकर जीवित रहने के लिए दूसरों पर ही आश्रित होते हैं। बालों में होने वाले जू का रंग अक्सर काला होता है और इनका उद्देश्य रहता है कि हमारे शरीर के खून को पी जाएं और उसे पी कर ही वो जिंदा रह सकते हैं। अब ये खून पीते कैसे हैं? तो ये इंसान के सिर की त्वचा, जिसे हम अंग्रेजी में स्कैल्प भी कहते हैं, उसमें सूक्ष्म छेद करते हैं जो इतने छोटे होते हैं जो हमें दिखते भी नहीं हैं। वो उन छेद में अपने एंटीना जैसे अंग का प्रयोग करके हमारी त्वचा से खून चूस लेते हैं। अन्य जीव जंतु की तरह इनके पंख नहीं होते हैं तो ये उड़ते नहीं हैं, लेकिन ये बड़ी तेजी से चलते हैं, चलते या फिर यूं कहें रेंगते हैं, जिसके कारण आपने ये सुना होगा कि जू को पकड़ना बहुत मुश्किल है और जू बड़ी तेजी से सिर में फैल जाते हैं। वजह है उनके उत्पादन और संक्रमण की प्रक्रिया। जू के अंडे को हम आम भाषा में लीफ कहते हैं। जू अपना परिवार असामान्य तेजी से और स्पीड से बनाते हैं। उनके एक अंडे में अनेक जू निकलते हैं और वो बड़ी तेजी से दूसरे लोगों में भी फैल जाते हैं यदि वे आपके संपर्क में आ गए तो। जू के अंडे चिपचिपे बालों में बड़ी आसानी से चिपक जाते हैं, जिसे पानी से धोना मुमकिन नहीं होता है। यहाँ तक कि इतने छोटे होते हैं वो कि दिखते भी नहीं हैं। अक्सर जू अपने अंडों को एक खास पदार्थ से कान के पीछे या गर्दन के हेडलाइन पर चिपका देते हैं ताकि उनके अंडे सुरक्षित रहें। उन कोनों पर जू के अंडे किसी आम तरल पदार्थ से नहीं निकल सकते हैं, इसीलिए इनको बैठकर हाथ से ढूंढ कर निकालना पड़ता है। अब जू के पैदा या संक्रमण होने का कारण जान लीजिए।
जू अक्सर मॉइस्चर, गंदगी और पसीने में उत्पन्न होते हैं। तो अगर आपके बाल साफ नहीं हैं, आप धूल एवं पसीने में आना जाना करते हैं, उसके बाद अपने बाल को धोते या साफ नहीं रखते हैं, तो गंदगी और पसीने के कारण आपको जू हो सकता है। अगर किसी और को जू है और आप उनके संपर्क में आते हैं तब भी आपको जू आसानी से हो सकता है, जैसे कि उनका स्कार्फ, तौलिया, कंघी वगैरह इस्तेमाल कर लिया या फिर जू से पीड़ित व्यक्ति के साथ में बैठ लिया या उनके आसपास सो लिया, तो इससे आप जू को न्योता दे रहे हैं। अक्सर लड़कों से ज्यादा लड़कियों में जू पाया जाता है। कारण यह है कि लंबे बाल लड़कियों के होते हैं और इसीलिए स्कूल में बच्चों को जू ज्यादा होते हैं और तेजी से फैलते हैं, जिसका वजह है साथ बैठकर पढ़ना, खेलना और खाना खाना। उन्हीं बच्चों के घर में भी जू ज्यादा तेजी से फैलते हैं क्योंकि वो घर आकर वापस अपने परिवार वालों के संपर्क में आते हैं। अब कुछ लक्षण जान लीजिए जू होने के। सबसे पहला ये है कि सिर में खुजली होती है, क्योंकि जू जब सिर में तेजी से चलते हैं या उनका तरल पदार्थ सिर में, गर्दन में या कान के पीछे गिरता या फैलता है तो सबसे पहले आपको खुजली होती है। कई दफा नए लोगों में जब जू उत्पन्न होता है तो उनको पहले कुछ हफ्तों में खुजली नहीं होती है, लेकिन आखिरकार खुजली होती जरूर है। दूसरा है लीख का दिखना। जू के अंडे जब खाली होते हैं तब उनका रंग हल्का होता है और आप उसे देख सकते हैं। उसका मतलब ये है कि जरूर आपके बाल में जू है। कुछ लोगों की आंख भी लाल हो जाते हैं और जब जू उनका खून चूसने लगते हैं तो आंख लाल होना ज्यादा बढ़ जाता है। जू का रेंगना इतना तेजी भरा होता है कि आपको आभास हो जाता है कि आपके सिर में कुछ चल रहा है, तो उसे तुरंत देखें कहीं वो जू तो नहीं है। अब जू होने पर करना क्या है? सबसे पहले तो दवाओं की दुकान यानी कि केमिस्ट काउंटर पर जाकर कुछ तेल, शैम्पू, दवा जैसी चीजें लें जो वहां पे आसानी से उपलब्ध है। उसके अलावा एक घरेलू नुस्खा आपको बता देती हूँ। शरीफा के बीज के अंदर एक पदार्थ होता है जो एंटी lice होता है और वो ऐसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं कि आप उसे सर पर लगाएं और उसके बाद आपके जू मर जाएंगे। उसे आपको सिर्फ पानी के साथ पीसना होता है। जू की समस्या गंभीर हो जाने पर आप तुरंत डॉक्टर को संपर्क करें। जू ना हो उसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप साफ सुथरा सिर रखें। ऐसे लोगों के संपर्क में ना आए जिन्हें जू है या फिर जो साफ सुथरे तरीके से या हाइजीनिक तरीके से रहते नहीं हो। जू अक्सर अमेरिका और ठंडे देशों के लोगों के सिर में कम पाया जाता है, जिसका कारण ये है कि वहां की साफ सफाई। सबसे पहले सिर पर होने वाला जू कुल 10,000 साल पुराने शरीर पर पाया गया था। कहा यह भी जाता है कि इजिप्ट की रानी क्लियोपाट्रा के साथ उनके सोने के जू निकालने वाली कंघी को भी दफन किया गया था, तो ये इस बात का सबूत है कि उस वक्त भी जू हुआ करते थे। तो अब आप समझ गए होंगे कि जू क्या होता है, क्यों होता है और कैसे होता है। वीडियो अच्छा लगा तो इसे शेयर करिए। Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करिए, YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप जनता जंक्शन का स्पेशल सेगमेंट देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।